सो गाइस, आज की इस वीडियो में हम डिटेल रिव्यू करने जा रहे हैं टाटा मोटर्स की most premium hatchback Tata Altroz के XT variant का। तो अगर आप भी tata altroz के XT variant लेने का प्लान कर रहे हैं तो इस वीडियो को अंत तक ज़रूर देखें। और अगर आपने अभी तक हमारे चैनल Vahan Official को सब्सक्राइब नहीं किया है दोस्तों, तो चैनल को भी ज़रूर सब्सक्राइब करें। इस कार के अंदर आपको टोटल तीन इंजन के ऑप्शन मिलते हैं, जिसमें पहला आपको 1.2 लीटर का पेट्रोल इंजन, दूसरा आपको 1.2 लीटर का ही टर्बो चार्ज इंजन और तीसरा आपको 1.5 लीटर का डीजल इंजन दिया जाता है। और आपके सामने जो कार है ये 1.2 लीटर पेट्रोल वाली है, जिसकी कीमत आपको दिल्ली के अंदर seven lakh twenty eight thousand nine hundred rupees की मिलती है और ये On Road कॉस्ट आपको eight lakh twenty thousand rupees तक जाती है। ये इसका एवेन्यू व्हाइट कलर है। इसके अलावा XT variant को आप गोल्ड, रेड, ब्लू और ग्रे कलर शेड में भी परचेज कर सकते हैं। बात करें इसके फ्रंट फीचर्स की तो काफ़ी ज़्यादा आपको यहाँ पर इसका Premium hatchback प्रोफाइल देखने को मिलता है, जहाँ पर सबसे ऊपर की तरफ आपको मिलता है इसका पोल टाइप रेडियो एंटीना, उसके नीचे आपको दी गई है एक वाइडर सी विंड स्क्रीन, साथ ही यहाँ पर आपको ट्विन मैनुअल वाइपर्स भी दिए जाते हैं। स्लिक डिजाइन और एरोडायनेमिक शेप के साथ इसका बोनेट मिलता है, जिसके ठीक नीचे आपको पियानो ब्लैक फिनिश के अंदर इसकी एक बॉर्डर लाइन भी मिल जाती है। डुअल चैम्बर टाइप आपको यहाँ पर कन्वेंशनल हेलोजन हेडलैम्प्स दिए जाते हैं, जो कि फॉलो मी होम और lead me to vehicle function के साथ दिए जाते हैं। हेडलैम्प्स को नीचे से एक क्रोम लाइन कनेक्ट करती है जो कि इसके दूसरे हेडलैम्प्स तक जाती है और अपर रेडिएटर ग्रिल के बीच में आपको टाटा का लोगो मिल जाता है। बॉडी कलर का आपको बम्पर दिया गया है, जिसके नीचे आपको रोवर ग्रिल ब्लैक कलर में मिल जाती है। फ्रंट फॉग लैम्प्स आपको हेलोजन टाइप के मिलते हैं, साथ ही यहाँ पे आपको एक एलईडी डीआरएल भी प्रोवाइड किया जाता है। साइड प्रोफाइल भी इस कार का आपको काफी अट्रैक्टिव मिलता है। साथ ही ये कार आपको उनतालीस सौ नब्बे एम एम लंबी, सत्रह सौ पचपन एम एम चौड़ी और पंद्रह सौ तेईस एम एम ऊंची मिलती है। इस कार के अंदर आपको एम आर एफ कंपनी के ट्यूबलेस टायर दिए जाते हैं, जो कि one ninety five slash fifty five R sixteen यानी कि सोलह इंच के स्टील रिम्स के साथ दिए गए हैं। ये स्टील रिम आपको सिल्वर कलर के व्हील कवर्स के साथ मिल जाते हैं। आगे देखें तो साइड और इंडिकेटर आपको फ्रंट फेंडर पर मिलता है और आउटसाइड रियर व्यू मिरर आपको पियानो ब्लैक के फिनिश में दिया जाता है। XT variant के अंदर आपको ए पिलर बॉडी कलर में मिलता है, बी पिलर ब्लैक और सी पिलर भी आपको बॉडी कलर में दिया जाता है। साथ ही नीचे की तरफ आपको पियानो ब्लैक फिनिश के अंदर एक थिक लाइन मिल जाती है। डोर हैंडल्स बॉडी कलर के मिलते हैं, जिसके ऊपर आपको रिक्वेस्ट सेंसर भी मिल जाता है। साथ ही रियर वाला जो डोर हैंडल है वो आपको सी पिलर माउंटेड मिलता है। नीचे की तरफ आपको काफी एरोडायनेमिक शेप्स दी जाती हैं और इस कार के अंदर आपको 165 mm का ग्राउंड क्लियरेंस भी दिया गया है। रियर से भी इस कार का लुक आई कैची मिलता है। आपको altroz का लुक कैसा लगता है हमें कमेंट में ये जरूर बताएं। रियर फीचर्स की बात करें तो सबसे ऊपर मिलता है आपको integrated type spoiler with high mounted stop lamp. साथ ही दोनों साइडों में आपको पियानो ब्लैक का फिनिश दिया जाता है। विंड स्क्रीन आपको काफी प्लेन टाइप की मिलती है। इसके ऊपर आपको रियर वाइपर, वॉशर और डिफॉगर नहीं मिलता, लेकिन यहाँ पर आपको कोने में वोकल फॉर लोकल का स्टिकर मिल जाता है। बहुत ही खूबसूरत लुक के साथ आपको इसके रियर टेललैम्प्स भी मिल जाते हैं, जो कि ब्लैक फिनिश में आपको मिलते हैं। दोनों टेललैम्प्स को कनेक्ट करती है आपको यहाँ पर एक पियानो ब्लैक फिनिश मिलती है, जिसके बीच में आपको टाटा का लोगो Altroz की बड़ी सी बैजिंग और रिवर्स पार्किंग कैमरा भी मिल जाता है। रियर बम्पर भी बॉडी कलर का मिलता है, जिसके नीचे आपको एक ब्लैक स्ट्रिप मिलती है, जिसपे आपको दोनों साइडों पर रियर रिफ्लेक्टर मिलता है। बम्पर के ठीक ऊपर आपको दो पॉइंट के ऊपर इसके रिवर्स पार्किंग सेंसर्स भी मिल जाते हैं। बाहर से तो बहुत बातें कर ली, अब चलते हैं इस कार के इंटीरियर के अंदर। दोस्तों altroz के डोर्स आपको 90 डिग्री तक ओपन मिलते हैं, जिसकी वजह से आप कार के अंदर आसानी से आ और जा सकते हैं। यहाँ पर आपको डुअल टोन का इंटीरियर थीम देखने को मिलेगा, जिसमें कई जगहों पर सिल्वर का ट्रीटमेंट भी आपको दिया गया है। चलिए ड्राइवर साइड डोर से अगर हम स्टार्ट करते हैं तो यहाँ पर भी आपको डुअल टोन का ही फिनिश देखने को मिल जाता है, जहाँ पर सबसे आगे की तरफ आपको मिलता है इसके ट्वीटर की प्लेसमेंट। इनसाइड डोर हैंडल आपको पियानो ब्लैक फिनिश में मिलता है। मिरर की एडजस्टमेंट के लिए आपको कंट्रोल्स यहीं पर दिए गए हैं। मिरर्स को आप इलेक्ट्रिकली एडजस्ट और फोल्ड भी कर सकते हैं। साथ ही चारों पावर विंडो के कंट्रोल मिलते हैं, जहां पर ड्राइवर साइड विंडो आपको वन टच डाउन फीचर के साथ दी गई है। साथ ही थोड़ी सी ग्रिपिंग और एक डोर आर्मरेस्ट भी आपको मिल जाता है। डोर माउंटेड आपको स्पीकर मिलते हैं। इस कार के अंदर आपको फोर स्पीकर प्लस टू ट्वीटर का सेटअप मिलता है। यहाँ पर यूटिलिटी स्पेस, बोतल होल्डर और अम्ब्रेला होल्डर भी दिया गया है। डी कट शेप के साथ आपको इसका स्टीयरिंग व्हील दिया गया है, जिसमें लेफ्ट साइड पर आपको ऑडियो एंड कॉलिंग के कंट्रोल्स और राइट साइड में आपको क्रूज एंड एमआईडी के कंट्रोल्स मिल जाते हैं। साथ ही इस स्टीयरिंग व्हील को आप अपने कन्वीनियंट के हिसाब से टिल्ट वे में भी एडजस्ट कर पाएंगे। इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर आपको सेमी डिजिटल टाइप का मिलता है, जिसमें एक तरफ स्पीडोमीटर और दूसरी तरफ आपको टैकोमीटर दिया गया है। बीच में आपको एक छोटी सी मल्टी इंफॉर्मेशन डिस्प्ले स्क्रीन भी मिल जाती है, जिसमें आपको कई सारे इंडिकेशंस मिल जाते हैं। इस तरफ देखें तो यहाँ पर आपको side AC vent silver coated मिलता है। उसके नीचे की तरफ अगर आप देखें तो यहाँ पर आपको idle start stop, fog lamp का स्विच और इंजन स्टार्ट स्टॉप बटन भी दिया जाता है। उसके नीचे थोड़ा सा यूटिलिटी स्पेस और यहाँ पर आपको हुड रिलीज का लीवर दिया जाता है। साथ ही एक डेड पेडल भी आपको यहाँ पर प्रोवाइड किया गया है। और ड्राइवर सीट के नीचे की तरफ यहाँ पर आपको एक फ्यूल लीड ओपन करने के लिए लीवर भी मिल जाता है। डैशबोर्ड आपको डुअल टोन लेआउट में मिलता है, जिसके बीच में आप देखें तो यहाँ पे आपको सटन क्रोम का बड़ा सा फिनिश भी देखने को मिल जाएगा, जो कि डैशबोर्ड पे काफी अच्छा भी लग रहा है। सेवन इंच का टच स्क्रीन म्यूजिक सिस्टम मिलता है, जो कि एंड्रॉइड ऑटो और एप्पल कारप्ले की कनेक्टिविटी के साथ आपको दिया गया है। ठीक नीचे आपको मिलता है इसके फ्रंट एसी वेंट, जिसके सराउंड में आपको सिल्वर का फिनिश दिया गया है। बीच में वार्निंग हजार्ड लाइट स्विच और नीचे की तरफ आपको altroz की बैजिंग मिल जाती है। साथ ही आपको यहाँ पर ऑटोमेटिक टाइप क्लाइमेट कंट्रोल भी दिया गया है। 12 वोल्ट का आपको फ्रंट एक्सेसरी सॉकेट मिलता है। साथ ही आपको यहाँ पर एक यूएसबी का पोर्ट भी दिया जाता है। सम यूटिलिटी स्पेस आपको यहाँ पर डैशबोर्ड में प्रोवाइड किया गया है। इसके अलावा इस कार के अंदर आपको 5 स्पीड का Manual transmission मिलता है और यहाँ पर आपको मल्टी ड्राइव मोड मिलता है, जिसमें आप eco and city mode choose कर सकते हैं। सेंटर कंसोल आप देखें तो यहाँ पर आपको कुछ इस तरीके के स्पेसिंग के साथ दिया जाता है, जहाँ पर आपको parking brake lever with chrome tip और ट्विन कप होल्डर्स भी मिल जाते हैं। सेंटर आर्मरेस्ट आपको यहाँ पर नहीं मिलता।
ड्राइवर साइड देखें तो ड्राइवर साइड सनवाइजर में आपको एक टिकट होल्डर मिल जाता है। बीच में आपको सेंटर कैबिन लैंप और माइक की प्लेसमेंट मिलती है। साथ ही इनसाइड रियर व्यू मिरर आपको डे नाइट मैनुअल एडजस्टमेंट के साथ मिलता है, जिसको आप कुछ इस तरीके से मैनुअली एडजस्ट कर पाएंगे। को ड्राइवर साइड सनवाइजर के अंदर आपको एक वैनिटी मिरर भी प्रोवाइड किया जाता है। साथ ही को ड्राइवर साइड में ही आपको एक ग्रैब हैंडल भी मिल जाता है। 15 लीटर की कैपेसिटी के साथ आपको इसका ग्लोव बॉक्स मिलता है, इसके अंदर आपको इल्यूमिनेशन भी दी जाती है। साथ ही अगर आप यहाँ पर देखें तो यहाँ पर आपको ट्विन कप होल्डर्स भी प्रोवाइड किए जाते हैं। बात की जाए इसके सीट्स की तो यहाँ पर आपको ब्लैक कलर की थीम के साथ ही इसकी फैब्रिक सीट अपहोल्स्ट्री प्रोवाइड की गई है, जहां पर आपको इसके फ्रंट हेडरेस्ट एडजस्टेबल टाइप के मिल जाते हैं। इसके अलावा फ्रंट सीट्स को आप इस लीवर के साथ रिक्लाइन एंगल सेट कर पाएंगे और यहाँ से आप फॉरवर्ड बैकवर्ड भी कर सकते हैं। चलिए अब चलते हैं रियर में। रियर डोर ओपन करने के लिए आपको C pillar mounted door handle मिलता है, जहां पर आपको रियर में भी 90 डिग्री की ओपनिंग के साथ इसके डोर्स मिल जाते हैं। रियर में भी इनसाइड डोर हैंडल आपको पियानो ब्लैक फिनिश में मिलता है। साथ ही डोर आर्मरेस्ट के ऊपर आपको पावर विंडो कंट्रोल और ग्रिपिंग मिल जाती है। नीचे की तरफ आपको यूटिलिटी स्पेस मिलता है और स्पीकर आपको डोर पर ही मिल जाते हैं। इसकी रियर सीट्स में आपको कुछ इतना स्पेस मिलता है। कंप्लीट आपको यहाँ पर ब्लैक कलर की सीट अपहोल्स्ट्री ही दी जाती है। रियर सीट हेडरेस्ट आपको फिक्स टाइप के मिलते हैं और किसी प्रकार का आपको रियर में आर्मरेस्ट नहीं मिलता। एक बार बैठकर इस कार की सीटिंग अगर चेक की जाए तो यहाँ पर आपको ठीक ठाक स्पेस मिल जाता है। रियर फ्लोर अगर चेक करें दोस्तों तो यहाँ पर आपको और कारों के मुकाबले बहुत ही छोटा सा एक रियर बम्प मिलता है, जो कि आपको ज़्यादा कंफर्टेबल सीटिंग ऑफर करता है। साथ ही रियर में भी दोनों साइडों पर आपको ग्रैब हैंडल्स प्रोवाइड किए गए हैं। कैबिन लैम्प आपको सिर्फ एक मिलता है, वो भी आगे की तरफ। बूट की बात की जाए दोस्तों तो यहाँ पर आपको बूट में काफ़ी अच्छा स्पेसिंग दी गई है, जहाँ पर आपको रियर में रियर पार्शियल ट्रे भी मिल जाती है। इसके अलावा यहाँ पर अगर आप देखें तो कुछ इतना आपको बूट स्पेस मिलता है, जो कि 345 लीटर्स का दिया गया है। नीचे ही आपको स्टेपनी टायर प्रोवाइड किया गया है, लेकिन दोस्तों यहाँ पर आपको 14 इंच के ये स्टील रिम्स मिलते हैं। इस कार के अंदर आपको स्मार्ट की दी गई है, जिसमें आपको लॉक अनलॉक, बूट और फॉलो मी हेडलैम्प का बटन मिल जाता है। बात की जाए सेफ्टी फीचर्स की तो इस कार के अंदर आपको dual front airbag, ABS with EBD, reverse parking sensor, engine immobiliser और स्पीड अलर्ट सिस्टम जैसे कई सारे सेफ्टी फीचर्स भी प्रोवाइड किए गए हैं। और ग्लोबल एनकैप में इस कार ने 5 स्टार की सेफ्टी रेटिंग हासिल की हुई है। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में सिर्फ इतना ही। वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। साथ ही टाटा मोटर्स की किसी भी कार को परचेज करने का कोई प्लान कर रहे हैं तो आप नीचे दिए हुए नंबर्स पर कॉन्टेक्ट कर कर डिटेल हासिल कर सकते हैं। Thanks for watching Vahan official.